हेलो एवरीवन, आज है फोर्टीन मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Paytm के बारे में। देखिए, पाँच सौ अस्सी रुपए के आसपास Paytm का जो शेयर है ये अभी ट्रेड कर रहा है और देखा जाए तो Paytm को लेकर अच्छी खबरें भी आ रही है। इनका जो रिपोर्ट्स निकल कर आया सामने जो काफ़ी पॉजिटिव है, लेकिन फिर भी शेयर प्राइस में वो कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा है। तो क्यों शेयर में अभी भी तेज़ी देखने को नहीं मिल रही है और खरीदारी के मौके अगर Paytm में बनेंगे भी तो कहाँ पर बनेंगे, उसके बारे में इस वीडियो में हम बातचीत भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तकरीबन पाँच सौ अस्सी रुपये का शेयर है Paytm का और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Paytm के शेयर में लगातार गिरावट है। अब देखिए दस परसेंट तक टूटा है ये शेयर और ये लगातार गिर रहा है। अब देखो पिछले कुछ दिनों में गिरावट ज़्यादा है, जबकि अभी ही खबर आई है ये, ठीक है, कि Paytm का जो लोन डिसबर्सल है उसमें ढाई सौ परसेंट का तेज मतलब सर्ज हुआ इन फरवरी में। और इवन यूजर बेस भी, अगर आप कंज्यूमर बेस भी देखो तो वहां पर भी राइज है। और ये अच्छी रिपोर्ट्स होती है, इससे शेयर में तेजी आनी चाहिए, लेकिन नहीं आ रही है। क्यों, वो हम बात करेंगे यहाँ पर आगे। लेकिन न्यूज़ सबसे पहले अगर हम देखें तो Paytm continue to scale its credit business with disbursement of 4,158 crore in February 2023। अगर हम बात करें ईयर ऑन ईयर की बात करें तो दो सौ, तकरीबन 255% का यहाँ पर ग्रोथ हमें देखने को मिला है, जो कि बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। And number of loans disbursement की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी 86% का राइज आया है पिछले साल के मुकाबले। तो ये बहुत बड़ा नंबर्स है कि भैया लोग ज़्यादातर Paytm से, मतलब Paytm का डेफिनेटली एक, एक बड़ा बिजनेस ये भी है कि वो लोन दे रहा है छोटे बिजनेस को, ठीक है। और यहाँ पर तेज़ी आई है वहाँ पर कि लोग ज़्यादा पैसा ले रहे हैं Paytm से। According to the monthly performance update, the company's consumer base continue to expand. भैया कंपनी का जो यूजर बेस है, कंज्यूमर बेस है, वो बढ़ रहा है। 8.9 करोड़ हो चुका है फॉर क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर हम देखें तो, और 80 पर, और 28% का राइज आया है यहाँ पर, जो कि अगेन अच्छी बात है। इतना ही नहीं, Paytm का जो मर्चेंट पेमेंट वॉल्यूम है, जिसको हम जीएमवी कहते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखा जाए तो ये बढ़ रहा है। ईयर ऑन ईयर बेस पे अगर आप देखोगे तो 41% का जंप हमें देखने को मिल रहा है, जो कि अगेन एक अच्छी बात है। और ये खबरें होती है कि ऐसे शेयर में तेजी आनी चाहिए। और सबसे बड़ा यहाँ पर अगर आप देखोगे तो number of merchant paying subscription for payment devices like sound box जो है वो 64 लाख तक रीच कर गया है फरवरी तक। देखो Paytm ने ये जो साउंड बॉक्स निकाला है ना, जब आप, जब भी आप किसी को Paytm से पेमेंट करते हो, ठीक है, जब भी किसी शॉप पे आप जाते हो वहां पर आपको एक डिब्बा दिखता है Paytm का, अगर आप उसको स्कैन करके पे करते हो तो आवाज़ करता है कि भैया इतना पैसा प्राप्त हुआ। तो ये एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट था Paytm को लेकर, और Paytm ने इसको बड़े पैमाने पर स्केल किया, जो कि बहुत अच्छी बात है। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि जो सिलिकॉन वैली बैंक जो अब हालत ख़राब है, तो Paytm ने बोला कि भैया कोई भी स्टेक Paytm में वो होल्ड नहीं करते हैं।
लेकिन फिर भी Paytm के शेयर में गिरावट क्यों है? अब देखो, अच्छी रिपोर्ट्स आई, अगर नॉर्मल डे होता तो भैया इस रिपोर्ट के चलते शेयर दौड़ जाता, लेकिन दिक्कत पता है क्या है Paytm में? दिक्कत यह है लूज एंड्स। प्रॉब्लम यह है कि Paytm में ना अर्ली इन्वेस्टर्स जो थे, बहुत सारे अर्ली इन्वेस्टर्स हैं यहाँ पर, वो एग्जिट ढूंढ रहे हैं। हम खबर सुनते हैं जब भी कोई शेयर में तेज़ी आती है, जब भी जैसे कि क्वार्टरली रिजल्ट्स इनके अच्छे आए थे लास्ट क्वार्टर दिसंबर के, इबिटा पॉजिटिव हो गए थे, ठीक है, ये तो क्या हुआ, एकदम से तेज़ी आ गई, ठीक है, यहाँ पर एकदम से तेज़ी आ गई, सात सौ रुपये से भी ऊपर शेयर निकल गया। तब क्या किया, जो अर्ली इन्वेस्टर ना उन्होंने बेचने के लिए शेयर रख दिया वहाँ पर, तो बेच दिए शेयर उन्होंने, तो फिर शेयर वापस गिर गया, सात सौ रुपये से वापस पाँच सौ अस्सी पे आ गया। तो ये जो लूज एंड्स है ना, ये अभी इनको परेशान करेंगे, काफ़ी परेशान करेंगे यहाँ पर, कि यहाँ पर जो अर्ली इन्वेस्टर बहुत सारे हैं Paytm में, और ये एग्जिट ढूंढ रहे हैं और ये मौका ढूंढ रहे हैं कि भैया शेयर में तेज़ी आए तो मैं एग्जिट ले लूँ यहाँ से। और ये एक इश्यू है अभी भी Paytm में। और जब ये तेज़ी आ रही थी, मैंने कहा था मत खरीदना अभी, क्योंकि बहुत सारे अर्ली इन्वेस्टर्स हैं जो एग्जिट ढूंढ रहे हैं। तो ये टूट रहा है, लगातार टूट रहा है। खरीदारी के मौके कहाँ पर बनेंगे वो भी बातचीत अगर हम करें तो उससे पहले अगर हम लो की बात करें तो चार सौ चालीस रुपये तक भी ये शेयर गया था यहाँ पर। और कंपनी को लेकर देखें तो लार्ज कैप कंपनी है, थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स अगर देखें तो चालीस लाख के आसपास देखने को मिल रहा है। कंपनी हालांकि लास्ट क्वार्टर में तीन सौ नब्बे करोड़ का लॉस इसने दिखाया था, लेकिन इबिटा पॉजिटिव हुए थे, जो कि अच्छी बात है। अब चांसेस ये ज़रूर है कि आने वाले एक दो क्वार्टर में कंपनी पॉजिटिव भी हो जाएगी, ठीक है, ये बताया जा रहा है अभी के वक्त में। यहाँ पर इनका रेवेन्यू दो हज़ार करोड़ का है, जो जो पिछले साल एक हज़ार चार सौ पचपन करोड़ था, मतलब रेवेन्यू में अभी अच्छा खासा जंप आया ज़रूर है। Paytm को लेकर अगर आप बात करने जाए तो कंपनी में according to money control user forty two percent लोग कह रहे हैं कि बेच दो, पचास परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, आठ परसेंट लोग कह रहे हैं होल्ड करो। इतना ही नहीं, अगर हम बात करने जाए तो Paytm में जो इनके रेवेन्यू थे दो हज़ार बाईस में वो तीन हज़ार नौ सौ करोड़ के आसपास के थे पूरे साल में, जबकि पिछले ही क्वार्टर में इनका जो रेवेन्यू है वो दो हज़ार करोड़ का रहा है। मतलब एक्सपेक्टेड है कि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में इनका जो रेवेन्यू होगा वो डबल हो जाएगा, डबल हो जाएगा, ये बड़ी बात है। प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी है, लेकिन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में भी कंपनी लॉस ही रिपोर्ट करेगी फाइनेंशियल ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में, लेकिन फाइनेंशियल ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में हो सकता है कि चीज़ें बदलती नजर आए, प्रॉफिट की तरफ जाते हुए ये लोग नजर आ जाए। Paytm को लेकर अगर देखें तो भैया यहाँ पर एटी टू परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। मेरी अभी बाइंग की रिकमेंडेशन Paytm में नहीं है। मुझे लगता है कि अभी भी थोड़ी सी गिरावट आएगी, क्योंकि देखो ग्लोबली भी सिचुएशन ऐसी, और Paytm में अगर आप देखोगे तो जो यहाँ पर है एफ आईज seventy one point ninety one percent की होल्डिंग एफ आईज लेकर बैठे हैं यहाँ पर, और ये एक लूज एंड है मैं, मेरे हिसाब से। प्रॉब्लम यही हो रही है कि जब भी जब भी शेयर में तेज़ी आती है, एफ आई एल्स मतलब जो अर्ली इन्वेस्टर्स हैं, जैसे कि अलीबाबा पहले हो गया था, वो बेच, उन्होंने बेचना शुरू कर दिया, अब बाकी के भी हैं, जब भी तेज़ी आएगी वो एग्जिट ढूंढते हैं थोड़ा थोड़ा करके। और ये और ये बहुत बड़ी क्वांटिटी है एफ आई एल्स की, अगर आप देखो तो बहुत बड़ा नंबर सही है। और एफ आई एल्स लगातार बेच रहे हैं। अगर हम सितंबर से देखें तो 77.25% की एफ आई एल्स की होल्डिंग थी। वो जब भी तेज़ी आते हैं बेच रहे हैं एफ आई एल्स, एफ आई एल्स बेच रहे हैं यहाँ पर अगर आप देखो तो। और ये इश्यू है यहाँ पर, सबसे बड़ा इश्यू यही है यहाँ पर कि एफ आई एल्स लगातार बेच रहे हैं। जब भी मौका मिलता है, जब भी शेयर में तेज़ी आती है, ये थोड़ी थोड़ी करके क्वांटिटी अपनी कम कर रहे हैं Paytm में। हालांकि कंपनी अच्छी है, डेफिनेटली मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले दौर में Paytm और बड़े पैमाने पर एक्सपांड करे अपने बिजनेस को और पॉजिटिव में आ जाए और शेयर में तेज़ी भी देखने को मिले, मैं एक्सपेक्ट करूंगा ये चीज़। लेकिन प्रॉब्लम यही आ रही है कि जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, जिनके पास शेयर्स हैं, वो एग्जिट अभी भी ढूंढ रहे हैं। तो अभी के लिए Paytm मेरे हिसाब से खरीदारी करी है तो चाहो तो बने रह सकते हो, लेकिन फिर भी गिरावट अभी भी आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर। बीच बीच में ऐसी रिपोर्ट्स आती रहेगी कि अच्छा, अच्छा परफॉर्मेंस हुआ है, ये हुआ है, वो हुआ है, लेकिन फिर भी जो दिक्कत है वो अभी भी इतनी जल्दी सॉल्व नहीं होगी। यहाँ पर भैया टिक के रहने वाले इन्वेस्टर्स अभी चाहिए Paytm को, जो कि उतनी जल्दी मिलना मुश्किल है, वक्त लगेगा इसको सेटल होने में। और मैं यही कहूँगा आपसे कि अभी जल्दबाजी मत करिएगा। जो खरीदारी के मौके यहाँ पर मुझे लग रहे हैं वो पाँच सौ रुपये के नीचे लग रहे हैं, साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये का जो रेंज है वहाँ पर शायद मौके बन सकते हैं। तो अभी के लिए अवॉइड करिए, लेकिन जब भी उस ले, उस रेंज के आसपास जाएगा तो डेफिनेटली हम, हम इसके बारे में भी बातचीत ज़रूर करेंगे। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आए हो तो लाइक कर, शेयर करें। चैनल अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Paytm के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.